नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। लोकसभा चुनाव के बीच पश्चिम बंगाल में बड़ी सियासी उठापटक का दौर चल रहा है। जी हां, पश्चिम बंगाल से ये बड़ी खबर है। ममता बनर्जी के बेहद करीबी टीएमसी नेता कुणाल घोष को टीएमसी ने अचानक महासचिव पद से हटा दिया है। ये बड़ी खबर दरअसल पश्चिम बंगाल से है और उन पर ये आरोप लग रहा है कि दरअसल पार्टी लाइन से हटकर वो काम कर रहे थे, इसलिए उन पर ये एक्शन लिया गया है। तो जाहिर तौर पर कुणाल घोष, जो कि ममता बनर्जी और साथ ही उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी के बेहद करीबी, उनके राइट हैंड कुणाल घोष माने जाते हैं और उनको अचानक जो राज्य महासचिव का पद है पश्चिम बंगाल में टीएमसी का, उस पद से उन्हें हटाया गया है। तो इसको लेकर तमाम सवाल भी उठ रहे हैं, क्योंकि चुनाव करीब हैं, चुनाव चल रहे हैं, दो जो फेज के इलेक्शन हैं वो हो चुके हैं और उन सब के बीच अब कुणाल घोष को महासचिव पद से हटाया गया है। तो जाहिर तौर पर पार्टी लाइन के खिलाफ काम करने का आरोप लगा है, लेकिन इस पूरे मामले को लेकर कुणाल घोष ने जो स्पष्टीकरण दिया है, उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि स्कूल भर्ती घोटाले के बारे में मेरे पास पूरी जानकारी थी, इसलिए दरअसल इस तरीके का एक्शन लिया गया है। कुणाल घोष ने यह भी कहा कि मैंने कुछ दिन पहले ही टीएमसी के प्रवक्ता और साथ ही जो महासचिव का पद है उससे इस्तीफा दे दिया था और उन्होंने ये भी बताया कि एक्स हैंडल से भी अपनी पहचान मैंने हटा ली थी, इसलिए एक प्रेस रिलीज का कोई मतलब नहीं है। जो प्रेस रिलीज मेरे लिए जारी की गई है वो मुझे संयुक्त सचिव के पद से हटा रहे हैं, मैं पहले ही उस पद से इस्तीफा दे चुका हूं, फिर इस तरह की लाइन का मतलब क्या है? मुझे कोई आधिकारिक सूचना नहीं मिली है, मैं टीएमसी कार्यकर्ता हूं, मैं टीएमसी सैनिक हूं, ये कुणाल घोष की ओर से कहा गया है। क्या कुछ कुणाल घोष ने इस पूरी प्रेस रिलीज को लेकर कहा है, सुनिए।
कोई ऑफिशियल लेटर हमारा पास नहीं आए हुए हैं अभी तक। मैंने पूरा चेक किया, अभी तक व्हाट्सएप या मेल में कोई लेटर नहीं है, लेकिन एक प्रेस रिलीज हमने देखा। देखिए, ये जो स्पोक्स पर्सन पोस्ट है और ये जनरल सेक्रेटरी पोस्ट है, ये तो हमने खुद ही त्याग दिया था, ट्वीट कर दिया था। हमारा एक सैंडल का जो हमारा आइडेंटिटी है उससे हम ये बहुत पहले ही हटा दिया था। तो इससे आज नई तरीके से अगर कोई बोले हमने रिमूव कर दिया, ये तो ठीक नहीं हो सकता। मैंने तो पहले ही ये त्याग दिया। You see, I have resigned from the post of spokesperson as well as the general secretary few days before, and I have removed that identity from my ex handle. So There is no meaning of this press release that they are removing me as General Secretary, because I can show you I have already resigned from the post. So what is the meaning of this uh, kind of line? I am basically, uh, there is, I have, I till now, I have not received any official communication. I have seen one press release. I am a Trinamool worker, Trinamool soldier, and I will, I want to continue as Trinamool grassroots soldier. I have seen the uh, signature, so I, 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 I guess that, that may be a sign of a quizmaster.
तो TMC के नेता हैं कुणाल घोष, जिन पर बागी तेवर अपनाने का आरोप लगा। हालाँकि मैं आपको जानकारी दे दूँ कि बागी तेवर अपनाते हुए कुणाल घोष ने अपने ही पार्टी के खिलाफ अब मुँह खोलना शुरू कर दिया है। कुणाल घोष ने यह दावा किया कि पार्टी को 2021 के विधानसभा चुनाव से पहले ही स्कूल भर्ती घोटाले के बारे में सब कुछ पता था। लोकसभा चुनावों के बीच ये कुणाल घोष का जो बयान सामने आया है वो जाहिर तौर पर एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है। BJP लगातार एसएससी घोटाले को लेकर ममता बनर्जी सरकार पर हमलावर है और कहीं ना कहीं अब BJP को एक और बड़ा मुद्दा मिल गया है। जिस तरीके से कुणाल घोष ने यह कहा है कि पूरी जानकारी जो है एसएससी घोटाले की वो सरकार को थी, वो सरकार में शामिल नेताओं को थी और उस पर कोई एक्शन ममता बनर्जी की सरकार में नहीं लिया गया। तो ये बहुत बड़ा खुलासा एक तरीके से कुणाल घोष ने कर दिया है। और इसके अलावा उन पर आरोप ये भी लग रहे हैं कि कुणाल घोष जो है वो BJP के लोकसभा उम्मीदवार तपस राय के साथ उन्होंने मंच साझा किया है। तो तपस रॉय के साथ मंच साझा करने पर भी उन पर ये एक्शन होता हुआ माना जा रहा है। इतना ही नहीं, उन्होंने भरे मन से BJP प्रत्याशी की तारीफ की, जिसके कुछ घंटे बाद ही उन्हें पद से हटा दिया गया। वो पार्टी के प्रवक्ता और महासचिव थे। उस पद से हटाते हुए एक प्रेस रिलीज जो है उनको लेकर जारी की गई। तो अब कुणाल घोष ने कहीं ना कहीं अपने जो कड़े तेवर हैं वो कहीं ना कहीं अपना लिए हैं और तमाम इंटरव्यूज में वो अपनी ही पार्टी TMC पर हमला बोल रहे हैं। कुणाल घोष ने यह भी कहा कि पार्टी इस तथ्य से अच्छी तरह से वाकिफ थी कि स्कूल शिक्षा विभाग में बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार और नौकरियों के बदले जबरन वसूली हो रही है। मैं आपको जानकारी दे दूँ कि पश्चिम बंगाल में जो एसएससी घोटाला हुआ है उसमें दरअसल जो टीचर्स की भर्ती हुई है उसको लेकर ममता बनर्जी सरकार मुश्किल में फंसी हुई है। यहां तक कि ममता बनर्जी सरकार में शामिल जो नेता और मंत्री हैं वो जेल में बंद हैं और उसके बाद कई और नेताओं पर शिकंजा कसा जा सकता है। लेकिन इन सब के बीच अब कुणाल घोष इस तरीके से अपनी ही पार्टी पर हमलावर हैं। लेकिन इस पूरे मामले को लेकर BJP की नेता अग्निमित्रा पॉल ने भी बयान दिया है और कहा है कि ये ममता बनर्जी और अभिषेक बनर्जी की लड़ाई है, ये कुणाल घोष को निकालने की लड़ाई नहीं है। ये लड़ाई किसके हाथ में कितनी शक्ति रहेगी इस बात की है। टीएमसी एक इलाके का छोटा नाला है और BJP एक महासागर है। गांव के एक छोटे से नाले में क्या हो रहा है इससे हमें कोई मतलब नहीं है। ये बड़ा हमला अग्निमित्रा पॉल की ओर से टीएमसी पर, ममता बनर्जी पर बोला गया है। क्या कुछ उन्होंने कहा है, सुनिए।
देखिए, कुणाल घोष एक साढ़े तीन बरस का, साढ़े तीन बरस जो कॉन्विक्ट थे, अभी भी उनका केस चल रहा है और उनका ऐसा ही क्रेडिबिलिटी कि जितना दिन वो कॉन्विक्ट थे, प्रिजन वैन में उठने का टाइम में वो चिल्ला चिल्ला कर बोलते थे ममता बनर्जी शारदा का सबसे बड़ा बेनिफिशियरी है। और फिर हम लोग देखे कि वही ममता बनर्जी का पार्टी में वो चीफ स्पोक्स पर्सन हो गया और आज उनको निकाला गया। तो मुझे तो लगता है ये ममता बनर्जी और अभिषेक बनर्जी का लड़ाई है, ये कुणाल घोष को निकालने का लड़ाई नहीं है। ये है कौन किसके हाथ में पावर रहेगा, ममता बनर्जी या उनका भतीजा। तो ममता बनर्जी का भी मौका मिला, अभिषेक बनर्जी का राइट हैंड कुणाल घोष को निकाल दिया।
कुल मिलाकर ये तस्वीर है पश्चिम बंगाल में जो कहीं ना कहीं देखने को मिल रही है, जहां पर कुणाल घोष को महासचिव और प्रवक्ता पद से हटा दिया गया है। लेकिन उसके बाद कुछ इस तरीके की मुसीबत अब टीएमसी के लिए बढ़ चुकी है कि कुणाल घोष अब लगातार ममता बनर्जी सरकार के घोटालों का पर्दाफाश कर रहे हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।